हेलो दुस्तो स्वागते आप सभी का टेक मशीन की एक न्यू वीडियो में दुस्तो आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हो कि आखिरकार फैक्टरी में इस प्रेस को कैसे बनाया जाता है दोस्तो इस प्रेस का यूज आप अपने जनरली कामों जिसे कपड़ों को प्रेस करने के लिए करते हो लेकिन शायद आप यह नहीं जानते होंगे कि इस फैक्टर में कैसे बनाया जाता होगा दोस्तो आज की इसे वीडियो को आप एंट तक जरूर देखें क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा नौलेज़फूल होने वाली है और आपको इसमें कुछ नया ही देखने को मिलने वाला है तो चलिए शुरू करते हैं बिला किसी दैरी के दोस्तो आइरेन प्रेस की इस मैनुफेक्चरिंग में सबसे पहले इनके प्लास्टिक वाले पार्ट्स को तयार किया जाता है इसके बाद रोबोटिक मशीन द्वारा इस पार्ट्स के पिछले वाले हिस्से पर कट लगाया जाता है जिसके अंदर से वायर को गुजारा जाएगा इस प्रोसेस के बाद सबसे मेन पार्ट जो आइरेन को गर्म करने में मदद करती हैं उसे तयार किया जाता है जिसे हमारी भाशा में आइरेन पत्ती कहा जाता है इन पार्ट के तयार हो जाने के बाद लोहे के बने प्रेस जिसे आकार के अंदर आइरेन को डाला जाता है ये आइरेन बहुती पतला होता है इसके सूख जाने के बाद आगे के प्रोसेस को स्टार्ट किया जाता है इस अगली प्रोसेस में इनके जोइन पार्ट्स पर कलर वाले गलू को लगाया जाता है ताकि प्रेस दिखने में आमेजिंग लगे अब रोबोट की सहायता से इन्हें एक स्थान पर इखटा कर लिया जाता है और साथ ही वायर को बेंट करके प्रेस जिसे आकार का बना दिया जाता है और इसी के साथ इन मेंट पार्ट्स से जोड़ दिया जाता है जो टेंपरेचर को कंट्रोल करने में हैल्प करते हैं इस प्रोसेस के बाद इन पार्ट्स को प्रेस के अंदर फिटिंग किया जाता है फिटिंग प्रोसेस के बाद निचले वाले पार्ट्स पर ब्लेक ग्लू को चारो तरफ लगा कर उपर वाले हिस्से को जोइंट कर दिया जाता है और साथ दी पिछले हिस्से में PCV के साथ केबल सर्किट को लगा दिये जाता है इस फूल प्रोसेस के बाद इन प्रेज के अच्छी तरीके से पेकेजिंग की जाते हैं और फाइनली पेकेजिंग होने के बाद इनने मार्केट में सेल्स के लिए पैस दिया जाता है तो दुस्तों कैसे लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक कर देना थेंक्स पूर वाचिंग डिस वीडियो